नमस्कार, मैं रवीश कुमार। कर्नाटका से एक बड़ी खबर आ रही है। सैकड़ों महिलाओं से यौन संबंध बनाने से लेकर कथित रूप से बलात्कार करने वाला प्रज्वल रेवन्ना जर्मनी भाग गया है। प्रज्वल रेवन्ना पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा का पोता है और कर्नाटका के हासन लोकसभा सीट से दूसरी बार चुनाव लड़ रहा है। इस चुनाव में बीजेपी का पार्टनर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रज्वल के लिए वोट मांगे हैं। हम इस वीडियो में आगे बताएंगे कि राज्य की पूरी बीजेपी को पता था कि प्रज्वल का क्या रिकॉर्ड है। इसके हजारों वीडियो हैं, फिर भी बीजेपी के नेतृत्व ने अपने कार्यकर्ताओं को मजबूर किया कि वे प्रज्वल को जिताने के लिए प्रचार करें। 2800 वीडियो इसके वायरल हो चुके हैं। हर दूसरे वीडियो में इसे अलग-अलग उम्र की महिलाओं के साथ कथित रूप से यौन संबंध बनाते और बलात्कार करते हुए बताया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बलात्कार के बाद इन महिलाओं को ब्लैकमेल कर सके इसलिए रेवन्ना वीडियो भी बनाता था। यही नहीं, जिस महिला ने एफआईआर लिखवाई है उसने प्रज्वल के पिता एच डी रेवन्ना का भी नाम लिया है। प्रज्वल का कहना है कि वीडियो नकली है, मॉर्फ किए गए हैं, लेकिन उसे भागने की क्या जरूरत थी, यहीं रहकर इसका सामना करता। मॉर्फ वीडियो है, इसे साबित करने में कोई एक साल तो नहीं लगता, कम से कम समय में भी बताया जा सकता था। JDS ने एसआईटी के गठन का स्वागत किया है। इस वीडियो को आप पूरा देखिए, बहुत कुछ है आपको बताने के लिए। इन तस्वीरों को देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ प्रज्वल रेवन्ना खड़ा है। इस तस्वीर में फुल परिवारवाद है, जिसके खिलाफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 10 साल से देश का टाइम खराब कर रहे हैं, बोल रहे हैं और यहां एक राजनीतिक परिवार के साथ गठबंधन करते हुए देखे जा सकते हैं, बल्कि फोटो भी खिंचाते हैं। यह परिवारवाद का क्लासिक फोटो है। इसमें पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा हैं, भगोड़ा और सांसद प्रज्वल रेवन्ना हैं, उसके पिता एच डी रेवन्ना है जो कर्नाटका सरकार में मंत्री थे, इस समय हासन जिले से विधायक हैं। प्रज्वल के भाई डॉक्टर सूरज रेवन्ना भी एमएलसी हैं। इनकी मां भवानी रेवन्ना हासन जिला पंचायत की सदस्य रह चुके हैं। वो इस तस्वीर में नहीं है, लेकिन इस तस्वीर में मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। मतलब परिवारवाद के खिलाफ दिन रात भाषण देने वाले प्रधानमंत्री को वोट मिल जाए तो किसी परिवारवादी से दिक्कत नहीं। अब तो इसमें कथित रूप से बलात्कारी भी जुड़ गया है। इसी फोटो में प्रज्वल रेवन्ना भी खड़ा है, जिसके खिलाफ 2800 से अधिक वीडियो वायरल है, जिनमें वह कथित रूप से यौन संबंध और बलात्कार करता हुआ बताया जा रहा है। प्रधानमंत्री ने इसका प्रचार किया है, इसके लिए वोट मांगे। अफसोस, बेहद अफसोस की बात है कि यह पहली बार नहीं है। हम इस वीडियो में आगे इसके बारे में बताएंगे कि बनारस में भी बलात्कार के मामले में गिरफ्तार बीजेपी के आईटी सेल के लोगों की तस्वीर प्रधानमंत्री मोदी के साथ निकली थी।
ये पिक्चर गले में पटका डाले हुए भारतीय जनता पार्टी का, ये पिक्चर प्रज्वल रेवन्ना की है।
यहां मंच पर मोदी जी के साथ अभी 14 अप्रैल को प्रज्वल रेवन्ना हासन से एमपी हैं। ये देखिए, मोदी जी के वृहद परिवार का हिस्सा है। ये पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवेगौड़ा जी के पौ-, पोते हैं, पौत्र हैं। मोदी जी के, मोदी का परिवार वाले वृहद परिवार का भी हिस्सा है। 14 अप्रैल की ये फोटो है। 14 अप्रैल बमुश्किल दो हफ्ते पहले की। ये JDS से सांसद हैं, हासन से बीजेपी और JDS के साझा उम्मीदवार हैं। दो हफ्ते पहले जब मोदी इनके साथ मंच साझा कर रहे थे मैसूरू में, तो इनकी खूब तारीफ करी थी, इनकी पीठ ठोकी थी और इनके लिए वोट मांगा था। 14 अप्रैल को, इसी महीने की 14 तारीख को। ये नेता देश से फरार हो चुके हैं और अगर आप इनके जघन्य अपराधों को सुन लीजिएगा तो दिल दहल जाएगा। और एक औरत होते हुए थोड़ी बोलने में भी शर्म आती है। सैकड़ों महिलाओं का जीवन तहस नहस करने के बाद ये आदमी देश छोड़कर भाग गया है। इस आदमी के हजारों पॉर्न वीडियो वायरल हैं, हजारों पॉर्न वीडियो, और उस पॉर्न वीडियो में ये हर उम्र की औरत के साथ जोर जबरदस्ती करता हुआ दिख रहा है। ये हर उम्र की औरत के का यौन शोषण करता हुआ दिख रहा है। उनकी असहमति के बावजूद, और इसमें इसके घर पर काम करने वाली महिलाएं हैं, पार्टी की कार्यकर्ता है, पार्टी की सांसद है, जिला पंचायत की सदस्य है, यहां तक कि एक तिरसठ साल की घर पे काम करने वाली महिला जो हाथ जोड़ के कह रही है ऐसा मत करो। यह रिकॉर्डिंग ये खुद करके और एक पेन ड्राइव में इनकी सारी रिकॉर्डिंग मिली है। क्या मोदी जी इसकी दरिंदगी के बारे में जानते थे या अनभिज्ञ थे? नरेंद्र मोदी इसके यौन कुकृत्यों के बारे में पूरी तरह से जानते थे। उनको हर बात का पता था। उनको पता था कि इसके हजारों अश्लील पॉर्न वीडियो हैं जहां पर इसने औरतों के साथ जघन्य यौन उत्पीड़न का काम किया है, सैकड़ों औरतों की जिंदगी बर्बाद करी है, उसमें हर उम्र की महिला शामिल है।
केवल तस्वीर की बात नहीं है, प्रज्वल रेवन्ना के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाकायदा वोट मांगे।
बीजेपी का इस चुनाव में JDS से गठबंधन है, उसी का उम्मीदवार है प्रज्वल रेवन्ना। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बीजेपी को प्रज्वल के वीडियो के बारे में पता था, फिर भी प्रधानमंत्री प्रचार करने गए। यह सवाल तो उनसे पूछा जाएगा। जानते हुए भी बीजेपी ने अपने कार्यकर्ताओं को क्यों कहा कि प्रज्वल के लिए प्रचार करना है? क्या इसलिए कि हर हाल में मोदी जी को 400 पार जाना है, इसलिए उनकी जवाबदेही बन जाती है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर्नाटका के बगालाकोट में सभा कर रहे थे। इस पर उन्होंने एक शब्द नहीं कहा। प्रधानमंत्री मोदी हासन नहीं गए, मगर 14 अप्रैल के दिन मैसूर में उन्होंने रैली की।
ताई चामुंडेश्वरी के आशीर्वाद लेने का अवसर मिल रहा है।
उसमें आसपास के जिले के उम्मीदवारों को बुलाया गया। उस दिन मंच पर प्रज्वल रेवन्ना भी था।
मैं
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाकायदा उसका नाम लेकर वोट मांगा और कहा कि हर वोट मोदी को मजबूती देगा, देश का भविष्य तय करेगा।
ताई चामुंडेश्वरी, ताई भुवनेश्वरी, साथियों, मैसूरू से एनडीए के उम्मीदवार श्री यदुवीर कृष्णा कृष्णादत्त यमराज वाडियर, चामराज वाडियर, चामराज नागर से श्री एस बालाराज, हासन लोकसभा से एनडीए के श्री प्रज्वल रेवन्ना और मंड्या से मेरे मित्र एच डी कुमार स्वामी। आने वाली 26 अप्रैल को इनके लिए आपका हर वोट मोदी को मजबूती देगा, देश का भविष्य तय करेगा।
क्या मोदी को मजबूती देने के लिए बीजेपी ऐसे लोगों के लिए भी प्रचार करेगी? प्रधानमंत्री के पास हर तरह का खुफिया विभाग होता है। क्या किसी ने प्रज्वल की करतूत के बारे में उन्हें नहीं बताया? जब बीजेपी के स्थानीय नेताओं को पता था तब खुफिया विभाग ने क्यों नहीं अलर्ट किया? या सब कुछ जानते हुए भी अनदेखा कर दिया कि अब की बार 400 पार लाना है? बीजेपी में भी बाप बेटा चलता है। इस समय कर्नाटका बीजेपी के अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा के बेटे हैं। कर्नाटका भाजपा अध्यक्ष बी वाई विजयेंद्र को दिसंबर 2023 में ही पता चल गया था कि रेवन्ना के ऐसे वीडियो हैं, तब क्यों 14 अप्रैल को प्रधानमंत्री मोदी ने प्रज्वल के लिए वोट मांगे और इसे उम्मीदवार बनाया गया। हिंदू अखबार की रिपोर्ट में लिखा है कि स्थानीय भाजपा नेता और पूर्व विधानसभा उम्मीदवार जी देवराजे गौड़ा ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बी वाई विजयेंद्र को दिसंबर 2023 में एक पत्र भेजा। यह पत्र अब मीडिया में वायरल है। अपने पत्र में जी देवराजे गौड़ा ने JDS और भाजपा के गठबंधन का विरोध किया। हिंदू के अलावा अन्य जगहों पर भी छपा है कि पत्र में सावधानी से प्रत्याशी के चुनाव करने की बात कही गई थी।
बीवाई विजेंद्र को यह जानकारी दे दी गई कि रेवन्ना के 2976 वीडियो कांग्रेस के नेताओं के पास हैं। अगर उसे उम्मीदवार बनाया गया तो वीडियो भाजपा के खिलाफ ब्रह्मास्त्र का काम कर सकते हैं। जी देवराजे गौड़ा ने भाजपा अध्यक्ष से कहा कि वीडियो उनके पास भी हैं और वेरीफाई किए जा सकते हैं। न्यूज मिनट ने लिखा है कि यह जानकारी भाजपा के महासचिव बीएल संतोष को भी दे दी गई थी। जी देवराजे गौड़ा के बारे में कहा जाता है कि इनकी रेवन्ना परिवार से पुरानी दुश्मनी है। इन्होंने कोर्ट जाकर प्रज्वल के खिलाफ चुनाव में हेराफेरी का आरोप लगाया और कहा कि इन्होंने हलफनामे में आय की सही जानकारी नहीं दी है। जब बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष से लेकर राष्ट्रीय महासचिव बीएल संतोष जैसे नेताओं को पता था और बीजेपी के स्थानीय नेताओं ने कहा कि उनके पास वीडियो हैं, तो इसकी जांच क्यों नहीं कराई गई? तभी बीजेपी ने एक्शन क्यों नहीं लिया? इतने दिनों से बीजेपी ने कथित रूप से एक बलात्कारी को क्यों बचाया? इस चुनाव में बीजेपी कर्नाटका में हुबली में कांग्रेस पार्षद निरंजन हिरमेत की बेटी की हत्या का मुद्दा बना रही थी, क्योंकि आरोपी मुसलमान था। तब भी राज्य की पुलिस ने कार्रवाई की और गिरफ्तारी की। महिलाओं की सुरक्षा का बीजेपी मुद्दा उठाने लगी, सांप्रदायिक रंग देने लगी। तब क्या उसे होश नहीं था, अंदाजा नहीं था कि प्रज्वल रेवन्ना का वीडियो है, उसकी पार्टी के नेताओं को ही पता है, इसकी जांच कर लेनी चाहिए, या सैकड़ों महिलाओं का अपराधी है? क्यों नहीं बीजेपी ने एक्शन लिया? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने भाषणों में प्रज्वल रेवन्ना के बारे में बोलेंगे जिस तरह से हुबली की घटना का जिक्र कर रहे थे? आज तो उन्होंने बगालाकोट की रैली में एक भी शब्द इस घटना पर नहीं कहा है।
कांग्रेस क्राइम को कंट्रोल करने के बजाय एंटी सोशल और एंटी नेशनल माइंडसेट को बढ़ावा दे रही है। हुबली में कुछ दिन पहले हमारी एक बेटी के साथ जो हुआ, उसे देखकर पूरा देश चिंतित है। हर मां बाप को कर्नाटका में अपनी बेटी की चिंता सता रही है। किसके कारण? कांग्रेस के पाप के कारण। क्या कभी कांग्रेस आपकी बेटी की रक्षा कर सकती है क्या? आप उनके भरोसे बेटियों को बड़ा बना सकते हैं क्या? कॉलेज कैंपस में दिन दहाड़े ऐसा कदम उठाने की हिम्मत उस अपराधी में आई कैसे?
उन्हें पता है वोट बैंक के भूखे लोग कुछ दिन के बाद उनको बचा लेंगे, इसलिए ये पाप करने की हिम्मत आती है भाई। इस क्राइम ने कर्नाटका में हमारी बेटियों की सुरक्षा के संबंध में गंभीर सवाल खड़े किए हैं। खराब कानून व्यवस्था ये कांग्रेस सरकार की पहचान बन चुकी है।
अब वही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुप हैं। कर्नाटका के मंत्री प्रियांक खड़गे भी सवाल कर रहे हैं कि जिस तरह से बीजेपी हुबली हत्याकांड को मुद्दा बना रही थी, प्रज्वल रेवन्ना का मुद्दा क्यों नहीं बना रही है। JDS नेता कुमारस्वामी ने एक इंटरव्यू में माना है कि हासन सीट पर समस्या है, प्रज्वल रेवन्ना को टिकट नहीं देना चाहिए, लेकिन देवेगौड़ा ने हासन पर बीजेपी को जीत का वादा किया, तब मोदी ने इसका विरोध क्यों नहीं किया कि इतना परिवारवाद मत कीजिए, इसका वीडियो है, इसको चलिए जेल में डालते हैं। सबको पता था, फिर भी बीजेपी ने JDS के साथ गठबंधन किया ताकि दिल्ली में फर्जी जानकार लिखते बोलते रहे टीवी के स्टूडियो में बैठकर कि मोदी ही देश में लोकप्रिय हैं, सारा वोट उनकी लोकप्रियता की वजह से आ रहा है। ये जानकार कभी नहीं बोलेंगे कि इतने लोकप्रिय हैं तो इस तरह के गठबंधन क्यों कर रहे हैं, दूसरे दलों के नेताओं को अपनी पार्टी में क्यों ला रहे हैं जिनके खिलाफ उन्हीं की सरकार की जांच एजेंसियां ईडी और आईटी जांच कर रही हैं। दरअसल लोकप्रियता के इस प्रोपेगेंडा के पीछे का सच यही है कि कभी उसके पीछे प्रफुल्ल पटेल नजर आते हैं तो कभी प्रज्वल रेवन्ना, जो मीडिया आपको देखने नहीं देता। बीजेपी के इन नेताओं ने अपने साधारण कार्यकर्ताओं को भी धोखा दिया है कि उनकी पार्टी परिवारवाद के खिलाफ है और परिवारवादी पार्टी से गठबंधन कर लेती है, वो भी ऐसे उम्मीदवार के लिए जिस पर बलात्कार के आरोप हैं, जो कथित रूप से महिलाओं को मजबूर करता है। बीजेपी का कार्यकर्ता भी सोच रहा होगा कि बात बात में धर्म का नाम लेने वाली इस राष्ट्रवादी पार्टी को इन सब बातों से कोई ऐतराज क्यों नहीं होता, केवल दिखावा करती है। चुनाव जीतने के लिए इस तरह के बीमार और अपराधी किस्म के व्यक्तियों के लिए भी प्रचार में उतर जाती है, उसकी राजनीतिक ताकत के आगे चुप हो जाती है। आज बीजेपी के कार्यकर्ता फंस गए हैं। झूठ और फरेब को राष्ट्रवाद के नाम पर सपोर्ट करते करते कथित रूप से बलात्कारी के लिए चुनाव प्रचार करने के लिए मजबूर किए गए, क्योंकि अब की बार 400 पार का नारा था। गुंडा, बदमाश, भ्रष्टाचारी, बलात्कारी कोई भी आ जाए, बस 400 पार की सीट दिला जाए। बीजेपी।